जन्माष्टमी के पावन अवसर पर मैं आपके साथ aate ki panjiri की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि कान्हा जी का प्रिय भोग है। आप इस panjiri से जन्माष्टमी पर ठाकुर जी को भोग लगा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और पौष्टिक होती है। इस aate ki panjiri को सत्यनारायण की कथा, भागवत पूजा और कृष्ण जन्माष्टमी पर पूजा के बाद प्रसाद के रूप में खाया जाता है। इसके साथ पंचामृत भी बनाया जाता है, जिसकी रेसिपी मैं पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। Hello friends, welcome to vanita's kitchen. और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। तो चलिए देखते हैं कि aate ki panjeri कैसे बनाते हैं। सबसे पहले गैस चालू करके गैस पर कढ़ाई रखेंगे। अब हम इसमें वन फोर्थ cup देसी घी डालेंगे। गैस का फ्लेम लो ही रखना है। अब हम यहाँ पर दो cup गेहूं का आटा डालेंगे। मैंने गेहूं के आटे को छान कर लिया है। अब हम इसे लगातार चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर भूनेंगे। इसे जब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें सौंधी सौंधी खुशबू ना आने लगे और जब तक कि ये ब्राउन कलर का ना हो जाए। ये देखिए, इसका हल्का हल्का कलर चेंज होने लगा है। इसे थोड़ा और भूनेंगे। ये देखिए, आटा भुन चुका है। बस इसी स्टेज पर गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम इसे लार्ज बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब इस भुने हुए आटे को पूरी तरह से ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे। जब घी गर्म हो जाए तो बादाम डालेंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, बादाम फ्राई हो चुके हैं। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और घी के गर्म होने पर काजू डालेंगे और इसे लो फ्लेम पर गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। ये देखिए, काजू फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। अब हम कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और पिस्तों को फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, पिस्ते फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाउल में निकाल लेंगे। कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे और घी के गर्म होने पर किशमिश डालेंगे और लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे। ये देखिए, किशमिश फ्राई हो चुकी है। अब हम इन्हें बाउल में निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में एक चम्मच देसी घी डालेंगे। घी के गर्म होते ही खरबूजे के बीज डालेंगे। इन्हें हल्का सा चलाएंगे और इसके ऊपर कोई जाली या ढक्कन रख देंगे।
गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। हम जाली या ढक्कन इसलिए लगाते हैं क्योंकि ये चटकते हैं और कढ़ाई से बाहर आ जाते हैं। ये देखिए, खरबूजे के बीज फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाउल में निकाल लेंगे। अब हम कढ़ाई में दो चम्मच देसी घी डालेंगे। घी के गर्म होने पर मखाने डालेंगे और लो फ्लेम पर गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। आप अपने आवश्यकता अनुसार ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हो। ये देखिए, मखाने फ्राई हो चुके हैं। अब हम इन्हें बाउल में निकाल लेंगे। अब कढ़ाई में dessicated coconut डालेंगे और इसे लगातार चलाते हुए ड्राई रोस्ट करेंगे और गैस का फ्लेम लो ही रखेंगे। ये देखिए, ये बहुत जल्दी ही भुन जाता है। अब हम इसे बाउल में निकाल लेंगे। अब इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तभी इसमें बूरा डालेंगे। ये देखिए, हमारी पंजीरी ठंडी हो चुकी है। अब हम इसमें आधा चम्मच इलायची पाउडर डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक cup बूरा, जिसे हम छान कर लेंगे। अब इसे चम्मच की सहायता से अच्छे से मिला लेंगे। अब हम इसमें थोड़े से तुलसी के पत्ते डाल देंगे। तुलसी के पत्तों को अच्छी तरह से धो लिया है। तुलसी के पत्ते तोड़ते समय आप ध्यान रखें कि आप इसे नाखून से ना तोड़ें, इसे इस तरह से फिंगर से तोड़ें। जब पौधे से तुलसी के पत्ते तोड़ रहे हों तब भी और इस समय भी आप इसे कभी भी ना तो चाकू से काटें और ना ही नाखून से काटें। भगवान श्री कृष्ण का प्रिय भोग aate ki panjeri भोग लगने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसी विधि से aate ki panjiri ज़रूर बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। इस तरह की नई नई रेसिपी देखने के लिए आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं।